तो प्यारे बच्चों आगे हम देखेंगे एक्सरसाइज 1c.6 का क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट, जो कहता है कि सिद्ध कीजिए कि साइन 105 degree plus cos 105 degree is equal to cos 45 degree. Proved that sine 105 plus cos 105 is equal to cos 45 degree. बच्चों जब भी हमें प्रूव्ड करना होता है, सिद्ध करना होता है, तो हम एक साइड लेकर चलते हैं और दूसरा दिखा देते हैं। या तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलें तो राइट हैंड साइड दिखा दें, या तो राइट हैंड साइड लेकर चलें तो लेफ्ट हैंड साइड को प्रूव कर दें। लेकिन हम हमेशा वो साइड लेकर चलते हैं तो थोड़ा बड़ा दिखाई दे रहा हो, है ना बच्चों। जैसे ये वाला साइड लेकर चलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में दो टर्म है, दो पद हैं, यहाँ सिंगल पद हैं, तो जहाँ पे ज़्यादा टर्म है बच्चों, ज़्यादा पद हैं, हम वही साइड मैक्सिमम लेकर चलते हैं। तो बच्चों यहाँ पे हम बोलेंगे लेफ्ट हैंड साइड, हल करके बोलेंगे बच्चों, पहले तो बोलेंगे दिया है, है ना, या फिर बोलेंगे left hand side is equal to, left hand side क्या है प्यारे बच्चों, साइन 105 डिग्री और प्लस कॉस 105 डिग्री। आप सबको पता है बच्चों हमारे पास 105 की वैल्यू नहीं होती, 105 डिग्री की वैल्यू नहीं होती। हमारे पास तो है 0 डिग्री की, 30 डिग्री की, 45 डिग्री की, 60 डिग्री की और 90 डिग्री की। लेकिन आपको ये भी पता है कि हम a प्लस बी वाले फार्मूलों का इस्तेमाल करके जो एक्सरसाइज हम पढ़ रहे हैं, चाहे हमारे पास वो साइन ए प्लस बी का फार्मूला हो बच्चों, है ना, और चाहे हमारे पास वो, अ, कॉस ए प्लस बी का फार्मूला हो बच्चों, चाहे हमारे पास वो साइन ए माइनस बी का फार्मूला हो, और चाहे हमारे पास वो कॉस ए माइनस बी का फार्मूला हो, चाहे टेन ए प्लस या माइनस बी का फार्मूला हो, और चाहे कॉट ए प्लस या माइनस बी का फार्मूला हो, इन सारे फार्मूले से हम, अ, ये 105 डिग्री है ना, 75 डिग्री, 15 डिग्री, ये सब बनाना सीख चुके हैं। तो सेम हमें सोचना पड़ेगा कि 105 डिग्री किन दो कोणों को जोड़ने से मिलेगा, मतलब कि इनका इस्तेमाल करके 0 और फिर 30 और फिर 45 और फिर 60 और फिर 90, इतने की वैल्यू हमें पता है बच्चों। तो इनमें से क्या-क्या जोड़ा घटाया जाए कि 105 हमें मिल जाए। तो बच्चों आप सबको पता है कि अगर हम 60 में 45 जोड़ देंगे बच्चों, 60 में 45 जोड़ देंगे तो 105 मिल जाएगा। तो अब हम ये बोल सकते हैं कि जो हमारा साइन है, साइन लिख दो, और जो हमारा 105 है इसको हम 60 प्लस 45 कर सकते हैं, 60 डिग्री प्लस 45 डिग्री कर सकते हैं। बच्चों कर सकते हैं कि नहीं कर सकते बताओ। देखो 60 और 45 जोड़ोगे तो 105 ही आएगा। तो चाहे आप 105 लिखो या 60 प्लस 45 लिखो, बात एक ही है प्यारे बच्चों। ऐसे प्लस तो प्लस, फिर यहाँ पे कॉस तो कॉस, 105 में बच्चों लिखेंगे 60 प्लस 40, 60 डिग्री प्लस 45 डिग्री।
अब बच्चों आगे बढ़ेंगे हम यहाँ से, तो हम क्या करेंगे, अब फार्मूला अप्लाई करेंगे, है ना बच्चों। आप सबको पता है कि फार्मूले क्या हैं। फार्मूले हैं बच्चों कि सिंस वी नो दैट जो हमारा साइन ए प्लस बी होता है, है ना, साइन ए प्लस बी होता है। क्यों बच्चों? क्योंकि मुझे ये साइन ए प्लस बी के जैसा दिखाई दे रहा है और ये चीज़ बच्चों मुझे कॉस ए प्लस बी के जैसा दिखाई दे रहा है। तो बच्चों फार्मूला होता है साइन ए प्लस बी का, साइन ए, है ना बच्चों, अब याद हो गया होगा, कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी। ऐसे बच्चों कॉस ए प्लस बी का फार्मूला होता है cos A cos B, cos का व्यवहार उल्टा, प्लस है तो माइनस, और बच्चों साइन ए और साइन बी। तो बस ये फार्मूला यहाँ अप्लाई करें तो हम बोल सकते हैं इसको एक बार आपको समझाने के लिए कि लिख दिया मैंने साइन ए और फिर लिख दिया मैंने कॉस बी और फिर प्लस तो प्लस और फिर बच्चों कॉस ए और साइन बी। ये साइन ए प्लस बी का फार्मूला लग गया। फिर प्लस तो प्लस लगा दो बच्चों और फिर कॉस ए और फिर कॉस बी और फिर साइन का कॉस का बाहर उल्टा माइनस तो माइनस लगा दो और फिर बच्चों कॉस ए और कॉस ए कॉस बी और प्यारे बच्चों साइन ए और साइन बी, है ना। अब ए बी के स्थान पे उनके मान रख दो बच्चों। ए इज इक्वल टू क्या है, ए इज इक्वल टू सिक्सटी है, तो साइन ए मतलब sine sixty, B is equal to forty five है, तो कॉस बी मतलब कॉस पैंतालीस, कॉस ए, ए मतलब सिक्सटी, बी मतलब पैंतालीस, ऐसे ही ए मतलब सिक्सटी और बी मतलब फोर्टी फाइव, ए के स्थान पे सिक्सटी और बी के स्थान पे फोर्टी फाइव। बच्चों आपको ये नहीं करना है कि आप यहाँ पे ए लिखो बी लिखो फिर ए को मिटा के सिक्सटी लिखो। ये मैंने आपको समझाने के लिए किया था कि कैसे हम ये वाला फार्मूला यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। अब खाली आपको वैल्यूज पुट करनी है। अब मैं इसको यहाँ से मिटा रहा हूँ, नहीं तो बहुत से गधे गधे प्यारे प्यारे बच्चे इसको भी उतार लेते हैं, ठीक है। तो अब अपन वैल्यू रखते हैं, ठीक है। अब आपको बहुत सारी वैल्यूज आती होंगी बच्चों, है ना। तो अभी आप देखो, आप बोलोगे सिंस वी नो दैट जो हमारा साइन सिक्सटी डिग्री है वो होता है रूट थ्री अपॉन टू, और जो हमारा साइन फोर्टी फाइव डिग्री है वो होता है वन अपॉन रूट टू। जो हमारा कॉस सिक्सटी डिग्री है बच्चों वन अपॉन टू होता है, और जो हमारा कॉस फोर्टी फाइव डिग्री है वो भी वन अपॉन रूट टू होता है। तो ये सारी वैल्यू पुट करें बच्चों। साइन सिक्सटी के स्थान पे मैं क्या कर सकता हूँ, साइन सिक्सटी के स्थान पे मैं रूट थ्री अपॉन टू कर सकता हूँ। फिर कॉस फोर्टी फाइव के स्थान पे वन अपॉन रूट टू कर सकता हूँ। फिर प्लस तो प्लस, कॉस सिक्सटी होता है बच्चों वन अपॉन टू और साइन फोर्टी फाइव होता है प्यारे बच्चों, साइन फोर्टी फाइव होता है वन अपॉन रूट टू। ऐसे बच्चों ये प्लस तो प्लस लगा देंगे, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है बच्चों वन अपॉन टू और कॉस फोर्टी फाइव होता है वन अपॉन रूट टू, फिर माइनस है तो माइनस लगा देंगे, साइन सिक्सटी होता है बच्चों रूट थ्री अपॉन टू और साइन पैंतालीस होता है वन अपॉन रूट टू। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? ये सारी वैल्यूज़ मैंने पुट कर दी। अब अगर आप ध्यान से देखो तो ये चीज़ बच्चों, ये चीज़ है ना और ये चीज़ दोनों सेम है, चिन्ह का फ़र्क है, तो माइनस और प्लस क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो अब होगा प्यारे बच्चों वन अपॉन टू, टू का रूट टू से गुणा तो one upon two root two plus तो प्लस और one upon two under root two. अब प्यारे बच्चों इस पे आपको एलसीएम लेना है। मैं तो वैसे एलसीएम नहीं लेता हूँ, मैं क्या बोलता हूँ ऐसे जोड़ों को जब दो सेम मिल जाते हैं बच्चों, ये भी one upon two root two, ये भी one upon two root two. अब इसको ऐसे देखो, ये एक one upon two root two और ये एक और one upon two root two, कितने हो गए, दो one upon two root two हो गए। तो मतलब इसका आना चाहिए two upon two root two, है ना, दो one upon two root two मतलब टू टू रूट टू। देखो आप करके भी देखो एलसीएम तब भी उतना ही मिलना है। Two under root two LCM आ गया बच्चों, इससे पूरा ये कैंसिल वन बचा, प्लस इससे पूरा ये कैंसिल ये वन बचा। तो प्यारे बच्चों इधर लेफ्ट साइड में क्या था, लेफ्ट साइड में था left hand side is equal to, ये क्या आ गया बच्चों, वन प्लस वन हो गया टू और ये हो गया टू अंडर रूट टू। अभी टू से टू क्या होगा बच्चों, कैंसिल होगा। तो कुल मिला के जो हमारा left hand side is equal to हम जो देख रहे हैं इज इक्वल टू क्या आ गया, वन अपॉन रूट टू आ गया। अब प्यारे बच्चों आपको प्रूव्ड क्या करना है, क्वेश्चन एक बार फिर देखो, क्वेश्चन कहता है प्रूव्ड करना है आपको कॉस पैंतालीस डिग्री। तो मतलब आप कॉस को देखो, मतलब कॉस में प्रूव्ड करना है। तो आप कॉस में प्रूव्ड करना है तो आपका फोकस कॉस में है। तो अब अपने आप से सवाल पूछो कि one upon root two cos में किसकी वैल्यू होती है, तो आपको जवाब मिलेगा कि हमें पता है भैया कॉस पैंतालीस degree is equal to one upon root two होता है। इसका मतलब ये है कि हम कॉस पैंतालीस के स्थान पे वन अपॉन रूट टू कर सकते हैं और वन अपॉन रूट टू के स्थान पे कॉस पैंतालीस भी कर सकते हैं। तो यहाँ से left hand side is equal to इसके स्थान पे मैं कॉस पैंतालीस रख सकता हूँ बच्चों, कॉस पैंतालीस डिग्री। तो left hand side is equal to cos पैंतालीस डिग्री किसके बराबर है बच्चों, राइट हैंड साइड के बराबर है। तो ये हो गया बच्चों P R O V E D, proved हो गया, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल हो गया राइट हैंड साइड के। ठीक है बच्चों, तो अब आगे बढ़ते हैं अपन, इसी में क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकंड नंबर है बच्चों, उसे भी अपन देख लेते हैं जल्दी से।
क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर थर्ड का है ये सेकेंड नंबर क्वेश्चन। ये भी प्रूव्ड करने के लिए बोलता है, कहता है सिद्ध कीजिए कि साइन ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी, है ना, साइन ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी और plus sine A plus B cos A minus B और फिर प्लस है sine A minus B cos A plus B, है ना, फिर साइन ए माइनस बी और cos A plus B is equal to sine का two A is equal to sine का two A, sine A minus B cos A plus B, sine A minus B cos A plus B equal to sine का टू ए। प्यारे बच्चों, अभी आपको जो sine A plus B cos A plus B tan A plus B के फार्मूले हैं, हर वक्त ध्यान होना चाहिए कि उन फार्मूलों का लॉजिक क्या था याद करने का। बच्चों अगर आप ध्यान दो साइन के फार्मूले में, तो मैंने बताया था कि साइन के फार्मूले में साइन और कॉस मिक्सचर रहते हैं, मतलब साइन फिर कॉस, कॉस फिर साइन। मैंने आपको फार्मूला इस तरीके से याद ही कराया है बच्चों कि साइन ए प्लस बी आपको कैसे लिखना है। आपको पहले लिखना है साइन और फिर लिख देना है कॉस, व्यवहार सीधा, प्लस है तो प्लस, और फिर कर देना है कॉस और फिर कर देना है साइन। और फिर अगर ये ए बी हैं तो लगा देने हैं ए बी ए और बी। ये बन गया बच्चों साइन ए प्लस बी का फार्मूला, जो है साइन ए कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी। यहाँ तक कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो मैंने बोला है कि आप इस तरीके से फार्मूला याद करो कि साइन का व्यवहार सीधा है तो प्लस प्लस रहेगा, ये पहला पॉइंट बोला था। दूसरा पॉइंट मैंने बोला था कि साइन में साइन और कॉस मिक्सचर रहते हैं, sine cos cos sine, sine cos cos sine. तो अभी देखो इसका मतलब ये भी है कि जब कभी साइन कॉस मिक्सचर में रहेंगे, sine A cos B plus cos A sine B, तो हम साइन का फार्मूला लगा देंगे। मतलब साइन ए प्लस बी का मतलब ये और इसका मतलब ये है ना। अगर साइन ए प्लस बी है तो मिक्सचर लगाओ तो ये मिल जाएगा, और अगर मिक्सचर है तो साइन ए प्लस बी देखो तो ये मिल जाएगा। आई बात समझ में? तो बस यहाँ भी देखा जाए अगर प्यारे बच्चों, अभी मैं लेफ्ट हैंड साइड लेता हूँ बढ़िया से और आपको यही चीज़ फार्मूला अप्लाई करना बताता हूँ। तो बच्चों हम बोलेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड लेने पर, लेफ्ट हैंड साइड लेने पर, या फिर सीधे हम बोलेंगे बच्चों कि left hand side is equal to, left hand side है प्यारे बच्चों साइन ए प्लस बी है ना, और फिर कॉस ए माइनस बी और फिर प्लस तो प्लस और फिर साइन ए माइनस बी और फिर बच्चों जो कॉस है हमारा वो है ए प्लस बी। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड हो गया। बच्चों साइन ए प्लस बी का फार्मूला है वो आप फिर से देखें, साइन ए प्लस बी है ना, मतलब कहने का कि साइन और फिर कॉस और फिर कॉस और फिर साइन है ना, इस व्यवहार सीधा, तो यहाँ बीच में चिन्ह प्लस है तो प्लस रहेगा, मतलब फिर ए बी है तो ए बी लगा दो, ए बी लगा दो, मतलब sine A cos B cos A sine B. कहने का मतलब ये है बच्चों कि ए प्लस बी के स्थान पे कुछ भी रह सकता है। अगर यहाँ पे राम और प्लस सीता होता, अगर राम प्लस सीता होता बच्चों तो अपन वही बोलते साइन और फिर कॉस, साइन का व्यवहार सीधा, प्लस है तो प्लस और फिर कॉस और साइन। फिर लगा दो बच्चे ए बी था तो ए बी ए बी लगा दिया, राम सीता है तो राम सीता, राम सीता और राम सीता लगा दिया प्यारे प्यारे बच्चों। तो हो गया sine Ram plus Sita, sine Ram cos Sita, cos Ram और साइन सीता। तो कहने का मतलब यह है बच्चों कि साइन एंगल के स्थान पे कुछ भी रहे हमें उससे कोई लेन देन नहीं है, है ना। हम चाहे ए के स्थान पे राम रहे, ए के स्थान पे पहाड़ रहे, बी के स्थान पे जंगल रहे, हम sine Ram plus Sita, sine पहाड़ प्लस जंगल, है ना, साइन माउंट एवरेस्ट प्लस अरब सागर, अरेबियन सी, कुछ भी लगा सकते हैं। तो अपन को केवल पैटर्न पहचानना है कि फार्मूला साइन का कैसे बनता है। आई बात समझ में? तो अगर आप अब समझ गए हो बच्चों तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये साइन है फिर कॉस है और ये कॉस है और साइन है। तो मतलब होता क्या है, साइन कॉस फिर कॉस और साइन। तो इसको मैं व्यवस्थित कर लेता हूँ पहले, उसके बाद अपन अप्लाई करेंगे रूल। तो प्यारे बच्चों इसको मैं कर सकता हूँ साइन ए प्लस बी और फिर बच्चों cos A minus B plus cos को पहले कर लें बच्चों, क्योंकि इन दोनों का आपस में गुणा है। कहने का मतलब अगर ये पाँच गुणे छः इज इक्वल टू तीस होता है तो अगर हम अल्टी पल्टी कर दें तो छः गुणे पाँच भी क्या होगा बच्चों, तीस ही होगा। इसका मतलब मैं कॉस जो ए माइनस बी है उसको पहले और फिर जो sine cos A plus B को पहले और साइन ए माइनस बी को बाद में कर सकता हूँ। अब बच्चों अगर आप ध्यान से देखो, अगर मैं इस पूरे को, इस पूरे को स्मॉल ए समझूं, इस पूरे को स्मॉल बी समझूं, ये पूरा क्या हो गया बच्चों, स्मॉल ए है, ये पूरा क्या हो गया बच्चों, स्मॉल बी है। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या लिखा नज़र आ रहा है, ये लिखा नज़र आ रहा है बच्चों, इसको मैंने स्मॉल ए समझ लिया, साइन ए और फिर बच्चों कॉस बी और प्लस तो प्लस, फिर बच्चों कॉस ए और फिर प्यारे बच्चों साइन बी। ये कुछ ऐसा लिखा नज़र आ रहा है, है ना। और हम सबको पता है कि ये किसका फार्मूला है, ये फार्मूला है साइन ए प्लस बी का।
कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? ये फार्मूला है साइन ए प्लस बी का। तो कहने का मतलब ये है कि अभी अपन ये बोल सकते हैं कि सिंस वी नो दैट, है ना, यहाँ पे बोल दें, है ना, यहाँ पे बोल देते हैं, ये बी है, हम बोलेंगे सिंस वी नो दैट जो हमारा साइन जो ए प्लस बी है वो होता है साइन ए कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी। तो कहने का मतलब अगर साइन ए प्लस बी है, साइन ए प्लस बी है तो उसके स्थान पे हम ये कर सकते हैं, अगर हमारे पास ये हो बच्चों तो उसके स्थान पे हम ये भी कर सकते हैं। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? तो sine A cos B cos A sine B का फार्मूला है बच्चों, क्या हो जाएगा साइन ए प्लस बी, क्या हो जाएगा बच्चों साइन ए प्लस बी। अब आप खुद बताओ ए के स्थान पे क्या है बच्चों, ए के स्थान पे है ए प्लस बी, तो ए के स्थान पे ए प्लस बी कर दें, और बी के स्थान पे क्या है बच्चों, बी के स्थान पे ए माइनस बी है, है ना। अब इनको हटा दो, ये तो आपने केवल समझने के लिए किया था कि ये पूरा जो है बच्चों, ये पूरा साइन ए कॉस बी फिर कॉस ए और साइन बी, तो हो जाएगा साइन ए प्लस बी। आई बात समझ में? तो बच्चों बी से बी कैंसिल हो गया, is equal to sine A plus A क्या होगा बच्चों, टू ए होगा, is equal to right hand side. और इधर साइड क्या लिखा था, इधर साइड तो अपन ने लेफ्ट हैंड साइड लेके चले थे, तो left hand side equal to right hand side हो गया प्यारे बच्चों। तो ये हो गया प्रूव्ड। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो <laughs> इसका थर्ड क्वेश्चन है, है ना, इसी एक्सरसाइज का, सॉरी इसी थर्ड का थर्ड है, वो अपन देखते हैं बच्चों अगले वीडियो में, ठीक है ना। तब तक के लिए आप इनको प्रैक्टिस करते रहो बच्चों, एग्जाम्पल सारे आप लगाते रहो, है ना। अपन जब भी ऑफलाइन कोचिंग चालू करेंगे तो अपना कोर्स डबल स्पीड से होगा, क्योंकि ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों चलेगा। जो क्वेश्चन मैं ऑफलाइन में नहीं बताऊंगा वो क्वेश्चन मैं ऑनलाइन में बता दिया करूंगा प्यारे बच्चों, तो थोड़ा स्पीड अपनी बढ़ जाएगी। तो आप सिलेबस का टेंशन तो मत ही लो, आप सिर्फ और सिर्फ टेंशन लो बढ़िया पढ़ने का, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन का, क्योंकि <coughs> पूरा पढ़ के भी अगर आपने अच्छा नहीं पढ़ा तो पूरा किसी काम का नहीं है। तो आप जितना पढ़ो बच्चे बेहतर पढ़ो और उसमें परिपक्व बनो, क्योंकि ये आपको जी, जीवन पर्यंत मोटिवेट करेगा अच्छा काम करने का। आप अभी से बेहतर डीपली पढ़ने लग जाओगे तो जीवन में हर काम डीपली करोगे, जीवन की हर चीज़ आप डीपली सोचोगे, तो उससे आपका जो जीवन जीने का तरीका होगा वो बहुत बेहतर हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो इसीलिए कहता हूँ कि बढ़िया पढ़ो, एग्जाम्पल सारे कर लिया करो और क्वेश्चंस भी सिमिलर वाले करने का प्रयास किया करो, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।